Welcome student, आप सभी का हार्दिक स्वागत है triple C WiFi study channel पर। और आज की इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे कि आपके ट्रिपल सी सितंबर मंथ के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड क्यों नहीं हो पा रहे हैं। काफ़ी बच्चों के कमेंट्स आए हैं, मेल आए हैं और सबका एक ही सवाल है कि admit card not declared for this exam, invalid application number और डेट ऑफ बर्थ और इनवैलिड एग्जाम नेम। सभी के पास ये एरर मैसेज दिखाई दे रहा है। तो आखिर क्या प्रॉब्लम है, एडमिट कार्ड कब तक आपका डाउनलोड हो सकता है और एग्जाम आपका कब से स्टार्ट होता है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। और अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो एडमिट कार्ड को लेकर आपके पास कोई भी डाउट नहीं बचेगा, सारे डाउट आज की इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। जैसा आप सभी जानते हैं, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको 6 सितंबर के लिए बोला गया था, यानी कि 6 सितंबर से आप प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं, ऐसा बोला गया था। और वहाँ पर जब आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड करते हैं तो वहां पर आपको सितंबर एग्जाम के लिए लिंक भी मिल गया था कि आप सितंबर मंथ का एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही वहां पर एप्लीकेशन नंबर और डीओबी भरते हैं, उसके बाद जब डाउनलोड करने के लिए क्लिक करते हैं तब आपको एक एरर मैसेज दिखाई देता है और वहां पर लिखा होता है कि admit card not declared for this exam. ठीक है, यही प्रॉब्लम आ रही सभी के साथ। और यहाँ पर आप एक बात और समझ लें कि आपका एग्जाम कब से स्टार्ट होने वाला है, 13 सितंबर से होने वाला है। तो देखो, एग्जाम के 3 या 4 दिन पहले तो एडमिट कार्ड को आ जाना ही चाहिए। अभी क्या होता है ना, थोड़ा सा टाइम लग सकता है कि उन्होंने रिलीज तो कर दिया बट वहाँ पर अभी तक एडमिट कार्ड डाले जा रहे हैं सभी बच्चों के, वहाँ पर है ही नहीं तो आपको नज़र कहाँ से आए। ठीक है, तो एक दो दिन का समय लग जाता है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा समय लग गया कोई बात नहीं है, पर ध्यान रखना ये है कि 3 या 4 दिन पहले तो एडमिट कार्ड ज़रूर आ जाएगा। और ये प्रॉब्लम आपकी नहीं है, ये हम सबकी है, सभी के साथ ऐसा हो रहा है, मेरे साथ भी ऐसा ही हो रहा है। ठीक है, मैंने बहुत बच्चों का चेक किया अपने यहाँ के, तो उनका भी नहीं निकल पा रहा है। इसका रीज़न यही है कि अभी किसी के भी नहीं निकल पा रहे हैं। ठीक है, और ये मुझे ऐसा लगता है, ये मेरा खुद का मानना है कि आज शाम तक या फिर कल तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, क्योंकि अब टाइम ज़्यादा नहीं बचा हुआ है। आज शाम तक भी आपके प्रवेश पत्र आ सकते हैं और कल तक भी आ सकते हैं। हमारे पास बहुत सारे मेल आए, अगर किसी का भी आता है तो आपको ज़रूर वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई चिंता करने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे क्या होगा ना, थोड़ा सा आपको पढ़ाई में बाधा पहुंच सकती है। आप सोचते रहेंगे कि मेरा क्यों नहीं निकला, आखिर प्रॉब्लम क्या है, कहीं ऐसा तो नहीं कुछ गलत हो गया हो। तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ना ही कुछ गलत हुआ है, सब कुछ ठीक ठाक है और आप बिल्कुल चिंता मत करें, सबका निकलेगा। हाँ, एक बात याद रखनी है आपको, अगर आपने डीओबी गलत भर रहे हैं तो प्रॉब्लम हो सकती है, और ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिए। अपना जो हार्ड कॉपी है उसको एक बार चेक कर लीजिए, वहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर क्या है, आपका जन्मतिथि क्या है, उसको सही से भरिए, आपका निकल आएगा। ठीक है, जब भी आ जाएगा। फिलहाल अभी तो सभी के पास एरर मैसेज दिखाई दे रहा है। कभी कभी ऐसा होता है ना कि हमने जब फॉर्म सबमिट किया तो वहाँ पर डीओबी बाई मिस्टेक आपने गलती से उसको गलत कर दिया और हमें जो याद होती है वो सही वाली याद होती है, तो आज हम अपना सही डीओबी भर रहे हैं और हमने फॉर्म में तो गलती से गलत कर दिया था, तो अब कैसे निकलेगा, नहीं निकल सकता है ना।
तो इसलिए आप क्या करें कि उस हार्ड कॉपी को ज़रूर देख लें जो आपने प्रिंट आउट निकाला था, या फिर अगर मोबाइल में आपने सेव कर लिया या फिर अपने कंप्यूटर लैपटॉप में सेव कर लिया तो उसको एक बार चेक कर लें कि आपका वहाँ पर डीओबी क्या लिखा था। ऐसा तो नहीं कहीं वहाँ पर आपने गलत कर दिया हो धोखे से और आज आप सही भर रहे हैं इसलिए नहीं निकल पा रहा हो। तो इन चीज़ों को थोड़ा देख लेना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा हर बार होता है, एक दो दिन लग जाते हैं एडमिट कार्ड को वहाँ पर डालने में, तभी आपका निकलेगा। बस आप फोकस बनाइए अपनी एग्जाम पर, अपने परीक्षा पर, उसको ध्यान से पढ़िए, एडमिट कार्ड तो आ ही जाएगा एग्जाम से पहले पहले। और ये हम यहाँ पर आपको फ़ौरन ही वीडियो के माध्यम से बता देंगे जब भी आपका प्रवेश पत्र आएगा, ठीक है। और अगर प्रवेश पत्र आने के बाद किसी का निकलता है, उसके बाद भी आपका नहीं निकल पा रहा है तो मुझे ज़रूर कमेंट करें। आप मुझे आ, मेल कर सकते हैं, मेल आईडी आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से आप देख सकते हैं। तो आप उस पर फिर हम देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। और एक बार आप चेक करेंगे, आ, सारी इन्फॉर्मेशन सही से भरेंगे तो ज़रूर निकल पाएगा। तो आज शाम तक आप और वेट करिए या फिर कल तक आपका प्रवेश पत्र जरूर आ जाएगा। और क्लास डेली अटेंड करिए, टाइमिंग आपको आठ बजकर तीस मिनट पर डेली, जैसे सभी को पता है क्लास मिलता है, ठीक है। कोई भी और मुझे लगता है प्रॉब्लम आपकी नहीं होगी, अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे ज़रूर कमेंट करें, उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व ज़रूर करेंगे। वीडियो बनाने का मकसद यही था कि काफ़ी बच्चे परेशान थे, मुझे लग रहा था कहीं ऐसा ना हो कि आपकी पढ़ाई में कोई बाधा पहुँचे, इसलिए आपकी परेशानी को दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो बना दिया कि भाई आप लोग चिंता बिल्कुल मत करें। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं ना जो थोड़ा घबरा जाते हैं कि पता नहीं क्यों नहीं निकल पा रहा है, दिक्कत क्या है, कहीं ऐसा तो नहीं फॉर्म गलत हो गया मुझसे। तो उन लोगों को मैं केवल ये बात समझाने के लिए वीडियो में आया हूँ कि भाई आप लोग चिंता मत करें, ये समस्या आपके साथ नहीं, ये मेरे भी बच्चों के साथ हो रही है, सभी के साथ हो रही है और ये कोई समस्या नहीं है। अभी तक वहाँ पर एडमिट कार्ड आपके नहीं पड़ पाए हैं इसलिए नहीं निकल रहा है, सिंपल सी बात है। जैसे ही वहाँ पर डाल दिए जाएंगे निकल आएंगे, ठीक है। बट कार्य चल रहा है, प्रोसेस में है सारा काम। तो अभी एग्जाम भी तेरह तारीख से है, तो ये आज तक, आज शाम तक या कल शाम तक तो आ ही जाना चाहिए। तीन चार दिन पहले तो एडमिट कार्ड आ जाना ही चाहिए। तो सबका आ जाएगा तो आपका भी आ जाएगा। हाँ, दो बातें याद रखनी जो मैंने बताई हैं कि आप अपना डीओबी सही भरें, उसको एक बार चेक कर लें। दूसरा, आपका जो एप्लीकेशन नंबर है उसको चेक कर लें, ठीक है। और ये चीज़ ऐसे नहीं कि आपको याद है, याद होने से मतलब नहीं है, आप अपना हार्ड कॉपी में देख लें, जो प्रिंट आउट आपने निकाला था उसमें देख लें कि उसमें क्या लिखा है, तभी आप डालें, तभी आप उसको सही मानें, क्योंकि याद तो हमें होता है लेकिन बाई मिस्टेक जब हमने फॉर्म भरा था तो वहाँ पे गलती कर सकते हैं आप। तो आज का वीडियो बस यहीं तक था। उम्मीद करता हूँ आपको इस चीज़ें समझ आई होगी और आप बिल्कुल चिंता नहीं करेंगे। एडमिट कार्ड आते ही आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। Okay, thanks for watching.